आपका स्वागत है Dev agri concept YouTube channel पे। दोस्तों, आज हम चर्चा कर रहे हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक Manure and Fertilizer पे, खाद एवं उर्वरक पे। देखिए दोस्तों, ये एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो अपन इसको आज विस्तार से पढ़ने वाले हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पढ़ रहे हैं अपन Manure, जिसे खाद कहते हैं। देखते हैं एफ वाई एम में सी एन अनुपात कितना होता है। अपना पहली जो लाइन है वो है एफ वाई एम में सी एन अनुपात क्या होता है, तो इसका जो होता है वो होता है बीस अनुपात तीस। ठीक है, आगे देखते हैं कंपोस्ट में सी एन अनुपात कितना होता है। तो जो कंपोस्ट होता है उसमें सी एन अनुपात होता है दस से लेकर बीस अनुपात एक, मतलब या तो दस अनुपात एक होगा या बीस अनुपात एक होगा। ठीक है, आगे चल के देख रहे हैं कंपोस्ट बनाने की विधियाँ, कि कंपोस्ट बनाने के लिए कौन-कौन सी विधियाँ अपने यहाँ हैं, तो एक एक करके अपन चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले जो विधि आ रही है वो आ रही है आपके इंदौर विधि, ठीक है ना, इंदौर विधि। और इस जो इसको दिया वो था अल्बर्ट हावर्ड, ठीक है ना, वो थे। अगली है बेंगलोर विधि, ये आपके इम्पोर्टेंट विधि भी है और इसको दिया था सी एन आचार्य ने उन्नीस सौ उनतालीस में, ठीक है ना। आगे देखते हैं एडको विधि। एडको विधि दिए थे हर्चिसन एंड रिचार्ड ने। हर्चिसन एंड रिचार्ड ने उन्नीस सौ इक्कीस में ये विधि जो है मेथड डेवलप किया और ये इंग्लैंड में डेवलप किया, ठीक है ना। आगे आता है नेडेब विधि। नेडेब विधि नेडेब काका ने दी, ठीक है। आगे आता है कोयम्बटूर विधि। कोयम्बटूर जो मेथड है वो टी सी मानिकराम ने ये मेथड दिया था, ठीक है। आगे देखते हैं मायादास विधि। जो मायादास विधि है वो दी है आपके सी मायादास ने। तो ये थी अपने कंपोस्ट बनाने की विधियाँ। आगे अपन देखते हैं, यहाँ क्लासिफिकेशन दे रखा है आपके स्थूल खाद का और खलियों का, कि स्थूल खाद में कौन-कौन आते हैं और खलियों में कौन-कौन आते हैं। सबसे पहले बात करें स्थूल खाद की, जिसे अपन कहते हैं बल्कि Manure. अब बल्कि Manure क्या होता है? बल्कि Manure वो होता है जिसमें आपके कार्बनिक पदार्थ तो ज़्यादा पाए जाएंगे और आपके जो है जो पोषक तत्व है वो कम मात्रा में पाए जाते हैं, उसको हम बल्कि Manure कहते हैं। तो देखते हैं यहाँ एफ वाई एम भी है, तो एफ वाई एम में आपके जो है नाइट्रोजन की मात्रा देखें तो वो होती है आपके zero point five percent. Farm compost की अगर बात करें उसमें जो है नाइट्रोजन की मात्रा होगी वो होगी जीरो पॉइंट फाइव परसेंट। शहरी कंपोस्ट की अगर बात करें तो उसमें आपके जो नाइट्रोजन की मात्रा होगी वो होती है आपके वन पॉइंट फाइव परसेंट। आगे देखते हैं वर्मी कंपोस्ट, इसमें अगर नाइट्रोजन की बात करें तो वो है थ्री परसेंट। आगे है बकरी और भेड़, अगर बकरी और भेड़ की खाद की अगर बात करें तो उसमें आपके तीन परसेंट जो है आपके जो है इसमें नाइट्रोजन पाई जाती है। पोल्ट्री खाद की बात करें तो उसमें आपके थ्री पॉइंट वन परसेंट आपके जो है नाइट्रोजन पाई जाती है। नाइट सॉइल यानी मानव मल की अगर बात करें तो उसमें नाइट्रोजन की जो मात्रा होगी वो फाइव पॉइंट फाइव परसेंट होती है। आगे देखते हैं स्वेज व सलज, स्वेज व सलज जो खाद होती है उसमें जो नाइट्रोजन की मात्रा होती है वो होती है तीन से लेकर छः परसेंट। ये तो अपने थी आपके जो है कि बल्कि Manure है ना। और इसमें जो एक पॉइंट ही दे रखा है कि वर्मी कंपोस्ट का यूज आपके पाँच से छः टन प्रति हेक्टेयर करते हैं। ये भी आप याद रखेंगे, अगर वर्मी कंपोस्ट का अगर अपने को यूज करना है तो वो प्रति हेक्टेयर पाँच से छः टन यूज करते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अपन खलियों की यानी केक्स की। तो खलियाँ जो होती है वो आपके दो प्रकार की होती है, एक तो होती है खाद्य कलियाँ और एक होती है अखाद्य कलियाँ। तो सबसे पहले अपन देख रहे हैं खाद्य कलियाँ। खाद्य कलियों में जो आती है सबसे पहले आती है कुसुम, जो कि छिली हुई, अगर कुसुम है और वो छिली हुई है तो उसमें नाइट्रोजन की मात्रा जो है वो five point sorry seven point nine पाई जाएगी, ठीक है। अगर आगे बात करें मूंगफली, मूंगफली की जो केक्स होती है या खली होती है उसमें जो नाइट्रोजन पाया जाता है वो सेवन पॉइंट टू परसेंट पाई जाती है। और ये जो क्वेश्चन है ये कई बार आ चुका है, तो ये याद रखिए मूंगफली की जो खली होती है उसमें जो नाइट्रोजन पाई जाती है वो सेवन पॉइंट टू परसेंट पाई जाती है, ठीक है। कपास की कली की बात करें तो उसमें सिक्स पॉइंट फोर परसेंट पाई जाती है नाइट्रोजन। और तिल की कली की बात करें तो वो उसमें पाई जाती है सिक्स पॉइंट टू परसेंट। सरसों की कली की बात करें तो उसमें नाइट्रोजन पाई जाती है फाइव पॉइंट टू परसेंट। अलसी की कली की बात करें तो उसमें पाई जाती है आपके फोर पॉइंट नौ नाइन परसेंट, ठीक है ना। और नारियल की कली की बात करें तो उसमें पाई जाती है आपके थ्री परसेंट। तो ये ऐसे करके ये सारी जो है डिजिट आप याद रखेंगे तो इससे यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा रहती है। दूसरी बात करें अखाद्य कलियों की, तो अखाद्य कलियों में सबसे पहले अपन पढ़ रहे हैं वो है नीम की कली, और उसमें जो नाइट्रोजन की प्रतिष्ठा होती है वो होती है आपके फाइव पॉइंट टू परसेंट। और यहाँ बात करें कि यहाँ एक तत्व पाया जाता है एजेरेटिक, एजेडिरेक्टिन, क्या पाया जाता है? एजेडिरेक्टिन, डी है यहाँ डी, एजेडिरेक्टिन, ठीक है ना, तो वो पाया जाता है। तो आप याद रखिए कि एजेडिरेक्टिन जो आपके जो तत्व है वो किस में पाया जाता है, तो वो पाया जाता है आपके नीम खली में। और आगे बात करें अरंडी, अरंडी की जो कली होती है उसमें नाइट्रोजन पाया जाता है फोर पॉइंट टू परसेंट। और ये जो इसमें एक गुण पाया जाता है एंटी टर्माइट का, किसका? एंटी टर्माइट का। अब एंटी टर्माइट का मतलब यहाँ ये है कि टर्माइट यानी होता है दीमक, तो इसमें दीमक के प्रतिरोधी ये जो है कली आपको प्रतिरोधकता दर्शाती है। मतलब अगर इस कली का यूज आप अगर आपकी जो खेत में करोगे तो उसमें आपके दीमक नहीं लगेगी, यह ये कहना चाहता है, ठीक है। आगे बात करें महुआ की, तो महुआ की जो कली होती है उसमें जो नाइट्रोजन पाई जाएगी वो टू पॉइंट फाइव परसेंट पाई जाएगी। और करंजी कली की अगर हम बात कर लें तो उसमें आपकी नाइट्रोजन है वो पाई जाएगी थ्री पॉइंट नाइन परसेंट। तो ये तो बात हो गई आपकी खलियों की।
जिसमें आपने देखा खाद्य कलियाँ और अखाद्य कलियाँ। आगे देख रहे हैं अपन बात करेंगे आगे, वह है हरी खाद, जिसे ग्रीन Manure कहते हैं। अब ग्रीन ग्रीन Manure जो होती है उसमें अपन क्या करते हैं, जो फसलें होती हैं उसको आप पुष्प अवस्था में आप उसको अपने खेत में मिला देते हैं, तो उसको अपन ग्रीन Manure कहते हैं, ठीक है ना। तो इसमें कौन कौन सी फसलें यूज लेते हैं, तो फसलें अपन देखेंगे सबसे पहले फसलें, फिर उसकी सीड रेट देखेंगे, फिर नाइट्रोजन स्थिरीकरण या आपके नाइट्रोजन फिक्सेशन अपन उसमें देखने वाले हैं। सबसे पहले फसल देख रहे हैं सनई, उसकी जो सीड रेट होती है वो आपके 50 से 60 केजी होती है और ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करती है आपकी 80 केजी। आगे बात करें डेचा, डेचा की अगर हम बात करें तो डेचा जो होता है उसकी सीड रेट होती है आपके 60 से 80 केजी और ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है आपके 75 केजी, ठीक है। लोबिया, लोबिया जिसको हम चमला कहते हैं, इस, इसकी जो सीड रेट होती है वो होती है आपकी 45 से 50 केजी और ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है ये आपके सिक्स, आपके 60 केजी, ठीक है ना। आगे बात करें गंवार की, इसकी सीड रेट होती है आपके 20 से 25 केजी प्रति हेक्टेयर और जो ये नाइट्रोजन जो फिक्सेशन करता है वो पैंसठ केजी प्रति हेक्टेयर करता है। आगे बात करें मूंग और उड़द की, इसकी जो सीड रेट रहती है वो आपके 15 से 20 केजी रहती है प्रति हेक्टेयर और जो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है वो इसी के समान करता है, लगभग 60 से पैंसठ के जी ये नाइट्रोजन फिक्सेशन कर देता है। ये तो थी अपने Manure की बात, यानी खाद की बात। अब हम आगे बात करेंगे उर्वरक की, इसको कहते हैं फर्टिलाइज़र, ठीक है ना। देखते हैं इसमें क्या क्या दे रखा है। तो अगर हम बात करें फर्टिलाइज़र की, तो इसमें जो पहला टॉपिक है जो है वो ये है कि कार्बनिक उर्वरक कौन-कौन से होते हैं। ये जो है क्वेश्चन कई बार आ गया कि कार्बनिक उर्वरक कौन-कौन से होते हैं। तो अपने को पता है कि कार्बनिक जो उर्वरक है वो होता है एक तो यूरिया और एक होता है कैल्शियम साइनामाइड। तो आप याद रखेंगे कि जो कार्बनिक जो उर्वरक है वो कौन-कौन से हैं, तो यूरिया है एक तो और एक कैल्शियम साइनामाइड है। आगे हम बात करें फर्टिलाइज़र का वर्गीकरण, यानी उर्वरकों का जो वर्गीकरण की अगर बात करें तो अपन इसको एक एक करके पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहला आ रहा है नाइट्रोजन युक्त उर्वरक, कि जो जिन जिन उर्वरकों में जो है नाइट्रोजन पाया जाता है उनकी अपन यहाँ चर्चा करेंगे। तो वो कितने प्रकार के होते हैं, तो वो आपके आपके लगभग चार प्रकार के वो होते हैं। तो सबसे पहले आता है नाइट्रेट युक्त उर्वरक, फिर दूसरा आता है आपके अमोनिकल युक्त उर्वरक, तीसरा आता है नाइट्रेट व अमोनियम युक्त उर्वरक, और जो चौथा आता है वो एमाइड युक्त उर्वरक। ये ऐसे करके आपके चार प्रकार के होते हैं। तो अपन इसको सबको इसमें पढ़ लेते हैं। इसमें क्या है, अगर नाइट्रेट जो है, नाइट्रेट युक्त जो उर्वरक होते हैं ये तो आपके क्षारीय प्रकृति के होते हैं, ठीक है, ये भी आता है कि क्षारीय प्रकृति के। और अमोनिकल जो उर्वरक होते हैं वो आपके एसिडिक नेचर के होते हैं, एसिडिक नेचर के। तो आप याद रखेंगे, यहाँ दे भी रखा है कि नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों की प्रकृति आपके क्षारीय होती है, ठीक है। अपन इसको एक एक करके देख रहे हैं। सोडियम नाइट्रेट, पहला दे रखा है सोडियम नाइट्रेट, जिसमें आपकी नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है सोलह परसेंट।
ठीक है, जिसको हम चिली साल्टपीटर भी कह देते हैं। आगे दे रखा है कैल्शियम नाइट्रेट, जिसमें आपके नाइट्रोजन पाया जाता है पंद्रह पॉइंट पाँच परसेंट और कैल्शियम पाया जाता है उन्नीस पॉइंट पाँच परसेंट और जो मैग्नीशियम पाया जाता है वो पाया जाता है वन पॉइंट फाइव परसेंट। ठीक है, दूसरा बात आती है अमोनियम सल्फेट, इसमें जो नाइट्रोजन पाया जाएगा वो पाया जाएगा बीस परसेंट, बीस पॉइंट पाँच परसेंट और जो सल्फर पाया जाएगा वो चौबीस पॉइंट पाँच परसेंट पाया जाएगा। आगे देख रहे हैं अमोनियम फॉस्फेट, जिसमें आपके जो नाइट्रोजन है वो बीस परसेंट और आपके फॉस्फोरस भी आपके बीस परसेंट। ठीक है, आगे देख रहे हैं अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड की अगर बात करें तो इसमें आपके नाइट्रोजन पाया जाएगा चौबीस से छब्बीस परसेंट। ठीक है, आगे देखते हैं एनहाइड्रस अमोनिया, अगर इसकी बात करें तो इसमें आपके नाइट्रोजन पाया जाएगा बयासी पॉइंट पाँच परसेंट, जो कि सर्वाधिक होता है। ठीक है ना। आगे देख रहे हैं अमोनियम नाइट्रेट, अगर इसकी बात करें अमोनियम नाइट्रेट की तो इसमें नाइट्रोजन पाया जाएगा तैंतीस परसेंट। आगे बात करें calcium ammonium nitrate, calcium ammonium nitrate जिसे हम कैन भी कहते हैं, इसमें जो नाइट्रोजन की मात्रा होती है वो होती है पच्चीस परसेंट। कैल्शियम पाया जाता है वन, शायद एट पॉइंट वन परसेंट और मैग्नीशियम पाया जाता है आपके फोर पॉइंट फाइव परसेंट। तो ये आप बिल्कुल इंपॉर्टेंट लगाई कर लें, ये पूछा जाता है कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट। आगे देखते हैं ammonium sulphate nitrate A S N, अगर इसकी बात करें तो इसमें जो नाइट्रोजन पाया जाता है वो छब्बीस परसेंट और सल्फर की बात करें वो पाया जाता है पंद्रह परसेंट। ठीक है, आगे बात कर रहे हैं यूरिया की। यूरिया की अगर हम बात करें तो इसमें नाइट्रोजन आपको पता है छियालीस परसेंट पाई जाती है और कार्बन की अगर बात करें तो वो बीस परसेंट पाया जाता है। ठीक है, आगे दे रखा है कैल्शियम साइनेमाइड, अगर इसकी बात करें तो इसमें नाइट्रोजन पाया जाता है इक्कीस परसेंट और कैल्शियम पाया जाता है उनतालीस पॉइंट वन परसेंट। ये थे आपके विभिन्न प्रकार के जो है फर्टिलाइज़र। इसकी जो ये परसेंटेज में जो इसके पोषक तत्व दे रखे हैं ये भी आप बिल्कुल याद रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, अब अपन देख लें नोट्स। नोट में क्या क्या लिखा हुआ है वो अपन देख लेते हैं एक एक करके। इसमें पहला जो नोट दे रखा है वो है कि अमोनिकल उर्वरकों की प्रकृति अम्लीय होती है। जो अमोनिकल होते हैं उनकी प्रकृति अम्लीय होती है और जो नाइट्रेट होता है, नाइट्रेट जो उर्वरक होता है उसकी क्या होती है, क्षारीय होती है, अपन पहले देखा है। ठीक है ना। ठीक है, आगे देखते हैं जो ये अमोनिकल जो उर्वरक होते हैं इसका जो अपन यूज करते हैं वो धान के खेत में करते हैं और आपके अपचयन क्षेत्र में करते हैं, यानी रिड्यूस जो जोन होता है उसमें आप इसका यूज कर देते हैं धान में अमोनिकल उर्वरक का। ठीक है, और जैसे धान है उसमें आपके ऑक्सीकरण जो जोन होता है या ऑक्सीकरण क्षेत्र होता है उसमें कौन से जो है आपके फर्टिलाइज़र यूज होंगे, तो वह नाइट्रेट युक्त फर्टिलाइज़र यूज जो है यूज होंगे। और अपचयन क्षेत्र यानी रिड्यूस जोन में कौन से यूज होंगे, तो वो आपके अमोनिकल जो है अमोनिया जो आपके जिसमें पाया जाता है वो उर्वरक आपके उसमें यूज होने वाले हैं। ठीक है, आगे बात कर रहे हैं धान की फसल में नाइट्रोजन का नुकसान। अगर धान की फसल है तो उसमें नाइट्रोजन का नुकसान किस रूप में होगा, तो वो होगा आपके डीनाइट्रिफिकेशन के रूप में आपका उसमें नाइट्रोजन का नुकसान हो जाएगा। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, ये हो गई बात आपके नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों की। आगे हम बात कर रहे हैं फास्फोरस युक्त उर्वरक कौन कौन से होते हैं, उस पर अपन चर्चा करने वाले हैं। तो अब देखते हैं पी अगर है तो उसका मतलब है फॉस्फोरस, और पी टू ओ फाइव है इसका मतलब है फॉस्फेट, ये आप याद रखेंगे। तो अगर कोई भी जो है तत्व है जैसे फास्फोरस युक्त उर्वरकों में, तो कौन सा जो फॉस्फोरस के रूप में है जो है फॉस्फेट के रूप में, तो आप अपन देखते हैं इसको। इसमें क्या है कन्वर्जन आता है। अगर कोई आपको फॉस्फोरस दे रखा है और फॉस्फेट पूछा ना, तो अगर हम फॉस्फोरस को 2.29 से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो फॉस्फेट में बदल जाएगा। अगर आपको फॉस्फेट दे रखा है उसको आप, अपने को फॉस्फोरस में चेंज करना है, तो फॉस्फोरस में चेंज करने के लिए अपन गुणा करेंगे 0.43 का, ये भी आप याद रखेंगे। तो यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है कन्वर्जन का कभी, तो अपन कर सकते हैं, ठीक है ना। आगे देखते हैं, फॉस्फोरस जो है उर्वरक है उसकी उत्पत्ति जो स्थल है वो है मोरक्को, ये भी आप याद रखें। और फॉस्फोरस युक्त उर्वरकों का यूज आपकी बेसल डोज में करते हैं। अब बेसल डोज जो, जो होती है वो ये है कि अगर जब हम बुआई करते हैं ना तब आप जो फर्टिलाइज़र देते हैं उसको अपन बेसल डोज कहते हैं, ठीक है ना। ठीक है, आगे देखते हैं जल में घुल, अब ये अलग अलग प्रकार के, जैसे फॉस्फोरस उर्वरक होते हैं ये अलग अलग प्रकार के, जिसमें पहला प्रकार आ रहा है जल में घुलनशील फॉस्फोरस युक्त उर्वरक। पहला जो प्रकार है वो ये है, तो अपन देख लेते हैं। तो पहला ये आता है जो ये होता है जल में घुल घुलनशील फॉस्फोरस युक्त उर्वरक जो होता है उस वह उदासीन और क्षारीय प्रकृति के होते हैं, सॉरी क्षारीय मृदा में इसका यूज होता है, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। ये कौन कौन से होते हैं, तो सबसे पहले आता है S S P single super phosphate, ठीक है ना। तो इसमें जो है नाइट्रोजन जो फॉस्फोरस होता है वो सोलह परसेंट होता है, कैल्शियम उन्नीस परसेंट होता है, सल्फर बारह परसेंट होता है और मैग्नीशियम जो होता है वो zero point zero point three percent होता है, ये आप याद रखेंगे। और इसकी एक महत्वपूर्ण जो बात है वो है कि इसमें जो है तीनों प्रकार के जो है द्वितीयक पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर, तीनों प्रकार के द्वितीयक पोषक तत्व पाए जाते हैं सिंगल सुपर फास्फेट में। आगे बात कर रहे हैं डबल सुपर फास्फेट, जिसमें आपके जो है जो फॉस्फोरस की मात्रा वो बत्तीस होती है, मतलब इससे डबल हो जाती है। फिर आती है ट्रिपल सुपर फॉस्फेट, जो होता है ट्रिपल सुपर फॉस्फेट होता है, उसमें जो है आपके जो फॉस्फोरस की मात्रा होती है वो आपके फोर्टी एट होती है, ठीक है ना। ठीक है, आगे बात करते हैं डीएपी की, डाई अमोनियम फॉस्फेट की अगर हम बात करें तो उसमें जो फॉस्फोरस होता है वो छियालीस परसेंट और नाइट्रोजन की बात करें वो आपके अठारह परसेंट हो जाता है, ठीक है। आगे बात करें एम ए पी की, मोनो अमोनियम फॉस्फेट की, जो कि इसमें जो पाया जाता है वो फॉस्फोरस वो अड़चास परसेंट और ग्यारह परसेंट इसमें नाइट्रोजन पाया जाता है। अगर बात करें ए एस पी की, उसमें अगर आप देखें तो बीस परसेंट फॉस्फोरस है और सोलह परसेंट नाइट्रोजन। तो ये तो थे आपके जल में घुलनशील फॉस्फोरस युक्त उर्वरक जो कि उदासीन व क्षारीय मृदा में उपयोग किए जाते हैं। तो आप इसको एक एक करके देख लिए हैं। आगे चर्चा कर रहे हैं अपन साइट्रिक अम्ल में घुलनशील फास्फोरस युक्त उर्वरक जो कि अम्लीय मृदाओं में यूज होती है, ठीक है। इसमें आता है डाई कैल्शियम फॉस्फेट, इसकी अगर इसकी बात करें तो इसमें तैंतीस परसेंट फास्फोरस होता है और इक्कीस परसेंट आपके जो है कैल्शियम होता है, ठीक है। आगे बात करें थॉमस और बेस, बे, जो है बेसिक स्लज की अगर बात करें तो इसमें आपके चौदह से अठारह परसेंट फास्फोरस होता है, ठीक है। आगे बात करें जल व साइट्रिक अम्ल में घुलनशील फास्फोरस युक्त उर्वरक, ये आपके तीसरा प्रकार है फास्फोरस युक्त उर्वरक के। तो इसमें जो इनका उपयोग जो अधिक अम्लीय जो मृदा होती है, अधिक अम्लीय मृदाओं में इसका यूज होता है। जो है जल व साइट्रिक अम्ल में जो घुलनशील फास्फोरस उर्वरक जो होते हैं ना, इसका यूज जो है अधिक अम्लीय मृदाओं में इसका यूज होता है। तो इसमें जो पहला प्रकार है वह है रॉक फॉस्फेट, ये कई बार आ चुका है। तो इसमें जो जो आपके फास्फोरस की जो मात्रा होती है वो बीस से चालीस परसेंट होती है और कैल्शियम की अगर बात करें तो वो तैंतीस परसेंट होती है। आगे बात करें स्टीम बॉल मिल, अगर स्टीम बॉल मिल की अगर बात करें तो इसमें बीस से तीस परसेंट तो आपके फास्फोरस, अगर एक डिजिट में पूछे तो बाईस परसेंट आपके इसमें फास्फोरस पाई जाती है। तो ये तो थे आपके फास्फोरस युक्त उर्वरक, ठीक है। आगे हम बात कर रहे हैं पोटेशियम युक्त उर्वरकों की। तो इसमें देखते हैं अगर के है इसका मतलब तो है पोटेशियम और के टू है इसका मतलब है पोटास, ठीक है ना। अगर पोटेशियम है इसको अपन पोटास में चेंज करेंगे तो उसको आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा वन पॉइंट टू जीरो से। अगर आपके पास पोटास है के टू है और उसको आपको पोटेशियम में चेंज करना है तो आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जीरो पॉइंट एट थ्री से। ये भी आप याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे देखते हैं जो पोटेशियम युक्त उर्वरक है, इन उर्वरकों जो उर्वरकों का जो निर्माण है वो भारत में नहीं होता। ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना कि कौन से उर्वरकों का यूज जो है इंडिया या भारत में नहीं होता है। तो आपकी जो पोटेशियम युक्त जो उर्वरक है इनका यूज यहाँ नहीं होता है, ठीक है। इस तो निर्माण नहीं होता तो आयात करेंगे, तो आयात कहाँ से करते हैं, तो ये कनाडा से इसका जो है आयात करते हैं, ठीक है। और इनका यूज भी क्या है कि बेसल डोज के रूप में इनका यूज अपन कर सकते हैं। आगे देखते हैं, अभी जो होते हैं ना पोटेशियम युक्त उर्वरक, ये दो प्रकार के होते हैं। एक तो होते हैं क्लोर, क्लोराइड युक्त उर्वरक जिसमें क्लोराइड होता है, एक क्लोराइड मुक्त उर्वरक जिसमें क्लोराइड नहीं होता। ये दो प्रकार के होते हैं। तो इसमें जो अपन देख रहे हैं क्लोराइड जो है क्लोराइड युक्त पोटेशियम उर्वरक, इसमें आता है के सी एल जिसे म्यूरेट ऑफ पोटास कहते हैं, म्यूरेट ऑफ पोटास, जिसमें आप अगर बात करें के टू ओ यानी पोटास जो होता है वो पाया जाता है आपके सिक्सटी परसेंट। अगर कभी बात आए ना जैसे कि, कि के सी एल यानी म्यूरेट, म्यूरेट ऑफ पोटास में आपके सिक्सटी परसेंट क्या होता है, तो इसमें पोटास होता है ना कि पोटेशियम। ये बिल्कुल आप याद रखेंगे कि इसमें जो है पोटेशियम नहीं होता सिक्सटी परसेंट, इसमें पोटास होता है सिक्सटी परसेंट, ठीक है। यूज नहीं करते ये जो इसमें क्लोराइड जो आ रहा है ये आपके जो है उनकी जो जैसे स्टार्च वाली जो क्रॉप्स होती है उसमें यूज नहीं करते क्लोराइड का, तो इसलिए आलू में, गन्ने में, शकरकंद में, इनमें इसका यूज नहीं करते क्योंकि इसमें क्लोराइड पाया जाता है, ठीक है, ठीक है। आगे देखते हैं क्लोराइड मुक्त पोटेशियम उर्वरक, अगर उसमें अगर बात करें तो उसमें आता है पहला N O P night nitrate of potash, ठीक है।
तो इसमें नाइट अगर पोटास की बात करें वो तो होती है आपके चौवालीस परसेंट और नाइट्रोजन की बात करें तो वो होती है तेरह परसेंट। फिर आती है S O P sulphate of potash, और इसमें जो पोटास की बात करें वो होता है आपके अड़चास से पचास परसेंट और सल्फर की बात करें वो सत्रह से अठारह परसेंट। और इनका जो यूज होता है, जो आपके क्लोराइड मुक्त जो उर्वरक है, इनका यूज आपके स्टार्च वाली और तंबाकू फसलों में किया जाता है। जो इसका नहीं करते, जैसे क्लोराइड युक्त उर्वरकों का अपने स्टार्च और तंबाकू में नहीं करते, किसका करते हैं, जो क्लोराइड मुक्त जो पोटेशियम उर्वरक होता है उनका यूज करते हैं, ठीक है ना। ठीक है, आगे देखते हैं, एक टॉपिक दे रखा है बायोरेट का। यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है बायोरेट क्या होता है। तो बायोरेट क्या होता है, अगर दो यूरिया के जो अणु हैं अगर उनका दोनों को मिला देते हैं या दोनों से कोई क्रिया कराते हैं तो उससे जो है बायोरेट का निर्माण होता है। देखते हैं बायोरेट का जो छिड़काव करेंगे, पर्णीय छिड़काव करेंगे तो कितनी सांद्रता रखते हैं बायोरेट की, तो वो आपके जीरो पॉइंट पच्चीस से जीरो पॉइंट पचास परसेंट से कम अगर उस रखनी चाहिए। जैसे अगर आपको बायोरेट का छिड़काव करना है तो ये आपकी सांद्रता रखनी चाहिए, ठीक है। अगर मृदा में आपको बायोरेट डालना है तो उसकी जो सांद्रता रखेंगे वो रखेंगे आपके वन पॉइंट फाइव परसेंट से कम, ठीक है ना। चलो, यहाँ एक दे रखा है कि fertiliser control order F C O, ये ऑर्डर है ये आपके सबसे पहले जो आया था ये उन्नीस सौ सत्तावन में आया था। फिर इसको संशोधन करके 25 सितंबर उन्नीस सौ पिचासी में इसका संशोधन हो गया। तो ये भी याद रखें कि फर्टिलाइज़र कंट्रोल ऑर्डर कब आया और ये कब इसका जो है संशोधन कब हुआ। जब ठीक है, अपने देखते हैं ना कि जैसे बायोरेट की जो पर्णीय छिड़काव की सांद्रता ये रखेंगे ये नहीं रखेंगे, तो ये जो सारा ऑर्डर जो देता है वो आपकी ये फर्टिलाइज़र कंट्रोल ऑर्डर ही देता है, ये भी आप याद रखें, ठीक है। फिर आपके नोट आए वापस, नोट में क्या क्या लिखा हुआ है, तो नोट में लिखा हुआ है कि यूरिया की खोज, यूरिया की खोज किसने की, तो ये एच एम रावले सत्रह सौ तिहत्तर में की। और जो इसका सबसे पहले संश्लेषण किसने किया था, तो वे एफ बोहलर ने अठारह सौ अट्ठाईस में इसका संश्लेषण किया प्रयोगशाला में। तो संश्लेषण सबसे पहले तो बोहलर ने किया था, और अगर खोज की बात आए तो रावले होता है, ठीक है साहब। आगे देखते हैं urea ammonia phosphate, urea ammonium phosphate, ammonium है यहाँ, ठीक है ना, अमोनियम फॉस्फेट जो होता है इसको ग्रोमोर कहते हैं। ग्रोमोर का मतलब यह है कि जो इसके जो दाने होते हैं ये साइज में थोड़े बड़े होते हैं, इसलिए इसको ग्रोमोर कहते हैं। तो इसकी एन, एन पी के की अगर बात, मात्रा की अगर बात करें तो वो होती है उनतीस अनुपात उनतीस अनुपात जीरो। तो आप इसमें याद देख सकते हैं कि नाइट्रोजन होता है, फॉस्फोरस होता है, लेकिन इसमें पोटेशियम नहीं होता, ये आप याद रखें। यू, जो है यूरिया अमोनियम फॉस्फेट जिसे हम ग्रोमोर कहते हैं। आगे बात कर रहे हैं यूरिया की पर्णीय छिड़काव के लिए सांद्रता कितनी रखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है कि जो यूरिया है उसकी जो है पर्णीय छिड़काव के लिए सांद्रता कितनी रखेंगे, तो वो आपके दो परसेंट रखते हैं, ठीक है ना। आगे देख रहे हैं अमोनियम नाइट्रेट, एक उर्वरक है अमोनियम नाइट्रेट, जिसकी प्रकृति अम्लीय और जो ये आर्द्रताग्राही उर्वरक है, इसको अपन आर्द्रता में नहीं रख सकते। अगर आर्द्रता इसको मिल गई अमोनियम नाइट्रेट को तो ये विस्फोटक प्रकृति का होता है, विस्फोट हो जाता है। तो याद रखें कि विस्फोटक प्रकृति का जो है उर्वरक कौन सा होता है, तो वो होता है अमोनियम नाइट्रेट, ये याद रखेंगे। अमोनियम सल्फेट, अमोनियम सल्फेट है, इसको आप चूने के साथ मिश्रित नहीं करते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा चूने के साथ कौन से उर्वरक को मिश्रित नहीं कर सकते, तो वो है आपके अमोनियम सल्फेट। ठीक है, आगे बात कर रहे हैं सिंगल सुपर फास्फेट की। ठीक है, सिंगल सुपर फास्फेट जो होता है वो होता है रॉक फॉस्फेट और H two S O four sulphuric अम्ल को अगर हम दोनों को मिलाते हैं, रॉक फॉस्फेट और सल्फ्यूरिक अम्ल के अगर योग से जो फर्टिलाइजर बनेगा वो बनेगा आपके सिंगल सुपर फॉस्फेट। इसका निर्माण 1906 में रानीपत चेन्नई में जो है हुआ या बनाया गया, तो याद रखेंगे सिंगल सुपर फास्फेट के बारे में। बोन मिल जिसे हड्डी का चूर्ण कहते हैं, ये अम्लीय मृदाओं को सुधारने में काम आता है। ठीक है, बात करें कैन की, कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, इसका जो निर्माण होता है वो अमोनियम नाइट्रेट प्लस चूना पत्थर, अमोनियम नाइट्रेट और कैल्शियम कार्बोनेट मतलब चूना पत्थर का अगर दोनों का मिश्रण अगर मिलाएंगे तो आपके कैन बन जाएगा, यानी कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट बन जाएगा। और इसके जो कैन के जो उपनाम होते हैं वो देखो आप, किसान खाद इसे कहते हैं, सोना खाद इसे कहते हैं, नाइट्रोचाक इसे कहते हैं, न्यूट्रल जो है फर्टिलाइजर या उर्वरक इसे कहते हैं। ये आपके उदासीन प्रकृति का होता है, इसलिए आपको इसको क्या कहते हैं, न्यूट्रल उर्वरक कहते हैं। ठीक है, ये भी आप याद रखें। यहाँ से क्वेश्चन कई बार आया है, ये इंपॉर्टेंट कर लें आप। ठीक है, आगे देख रहे हैं डीएपी। ठीक है, डाई अमोनियम फॉस्फेट। अगर डाई अमोनियम फॉस्फेट आपको बनाना है या डीएपी आपको बनाना है तो दो अणु आप अमोनिया के लेंगे और फिर एक जो अणु है आप फॉस्फेट का लेके इसका निर्माण कर सकते हैं। आगे देख रहे हैं अपन शब्दावली। ठीक है ना, शब्दावली अपन देख रहे हैं तो शब्दावली में क्या है, शब्दावली में पहला जो आता है वो आता है आपके स्ट्रेट उर्वरक। ठीक है, स्ट्रेट फर्टिलाइजर। अब स्ट्रेट फर्टिलाइजर क्या होता है? स्ट्रेट फर्टिलाइजर वह है जिसमें केवल एक प्राथमिक पोषक तत्व पाया जाता है, केवल एक प्राथमिक पोषक तत्व, यानी प्राथमिक पोषक तत्व कौन से होते हैं, एन पी के। तो अगर ऐसे उर्वरक जिसमें केवल एक प्राथमिक जो है पोषक तत्व है वो आपके स्ट्रेट जो है फर्टिलाइजर कहलाते हैं। तो जैसे यूरिया जिसमें आपके एक ही पोषक जो है प्राथमिक पोषक तत्व जैसे नाइट्रोजन है। फिर देखें सिंगल सुपर फॉस्फेट जिसमें एक ही प्राइमरी न्यूट्रिएंट है वो है फॉस्फोरस। म्यूरेट ऑफ पोटाश की अगर बात करें तो इसमें आपके एक ही है पोटेशियम। कैन की अगर बात करें तो इसमें आपके एक ही है नाइट्रोजन। तो इस ऐसे जो होते हैं जिसमें केवल एक प्राथमिक पोषक तत्व पाया जाता है तो उसके हम उसे कहते हैं स्ट्रेट उर्वरक। ठीक है, आगे चलते हैं। जटिल उर्वरक जिसे कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर कहते हैं।
तो इसमें क्या होता है, इनमें दो या सभी प्राथमिक पोषक तत्व पाए जाते हैं, या तो दो पाए जाएँ या सभी प्रकार, मतलब क्योंकि तीन ही होते हैं प्राइमरी न्यूट्रिएंट, तो या तो सभी पाए जाएँ या दो पाए जाएँ, तो उसे आप कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइज़र कहते हैं। तो उसमें कौन कौन से आते हैं, उसमें आता है डीएपी जिसमें नाइट्रोजन और फॉस्फोरस पाया जाता है, अमोनियम फॉस्फेट जिसमें नाइट्रोजन और फॉस्फोरस पाया जाता है, एमएपी जिसमें नाइट्रोजन और फॉस्फोरस पाया जाता है। तो आप याद रखिए कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइज़र किसे कहते हैं, तो आप इसको देख सकते हैं। आगे देखते हैं मिश्रित उर्वरक या मिक्स्ड जो है फर्टिलाइज़र क्या होते हैं। तो उसमें या क्या होता है जी, दो या दो से अधिक जो है एकल उर्वरक या स्ट्रेट उर्वरकों का जो मिश्रण होता है उसे आप मिक्स्ड फर्टिलाइज़र कहते हैं। अगर जो है दो से या दो, दो या दो से अधिक जो है स्ट्रेट जो फर्टिलाइज़र है अगर उनका मिश्रण अगर कर दें तो वो आपके मिक्स्ड जो फर्टिलाइज़र कहलाते हैं। ठीक है, आगे अपन एक जो है जो सारणी पे अगर बात कर लें, ठीक है, तो वो चीज़ देखते हैं। तो उसमें है न्यून विश्लेषण उर्वरक और एक है उच्च विश्लेषण उर्वरक। ये क्या कि शब्दावलियाँ हैं, यहाँ से क्वेश्चन हर बार आता है तो आप इसको अच्छे से देखेंगे। तो अपन देख रहे हैं सबसे पहले न्यून विश्लेषण उर्वरक या उच्च विश्लेषण उर्वरक, ठीक है, इसे कहते हैं लो एनालिसिस फर्टिलाइज़र या हाई एनालिसिस फर्टिलाइज़र, ठीक है। अगर लो एनालिसिस फर्टिलाइज़र जो होते हैं उसमें एनपीके की जो, जो प्रतिशतता है जो वो है आपकी 25 से कम होगी, ठीक है। अगर हाई की देखें तो एनपीके की जो मात्रा है या परसेंट है वो आपके 25% से ज़्यादा होगी। ये याद रखें कि न्यून विश्लेषण उर्वरक तो वो होंगे जिसमें एनपीके यानी प्राथमिक जो न्यूट्रिएंट है, प्राइमरी जो न्यूट्रिएंट है, उनकी जो परसेंटेज है वो 25 से कम होगी। और जो उच्च विश्लेषण जो फर्टिलाइज़र है उनकी जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट है उसमें, उसमें जो है 25 से जो है ज़्यादा होंगी, ठीक है, ये आप याद रखें। तो अपन देखते हैं एक एक करके। अमोनियम सल्फेट, अगर अमोनियम सल्फेट की बात करें तो एनपीके की अगर हम बात करें तो इसमें आपके नाइट्रोजन तो 20% और फॉस्फोरस इसमें होता नहीं है, पोटेशियम इसमें होता नहीं है, तो इसमें की जो पर-, जो मात्रा है वो आपकी बीस पर, बीस पॉइंट पाँच रही, तो बीस पॉइंट पाँच आपके 25 से कम है, तो इसलिए क्या हो गया, न्यून विश्लेषण उर्वरक हो गया। इधर ये जैसे हम बात करें डीएपी की, तो डीएपी में आपकी 18% तो क्या हो जाती है नाइट्रोजन और 46% फॉस्फोरस, पोटेशियम इसमें होता नहीं है, तो इसलिए दोनों को जोड़ेंगे तो 64 हो गया, तो 64 आपके 25 से ज़्यादा है, इसलिए ये उच्च विश्लेषण उर्वरक हो गया। ऐसे करके अपन इसका एसएसपी का भी देख सकते हैं, क्योंकि इसमें एसएसपी में आपके फॉस्फोरस होता है 16% और होता नहीं है, तो इसलिए ये 25 से कम है, इसलिए न्यून है। और यूरिया की बात करें तो इसमें नाइट्रोजन 46 है, तो 46 25 से ज़्यादा, इसलिए ये क्या हो गया, उच्च विश्लेषण हो गया। ऐसे करके अपन इसको कर सकते हैं। आगे आ रहा है आपकी दूसरी सारणी, उसमें दे रखा है आपके अम्लीय तुल्यांक और क्षारीय तुल्यांक। अगर अम्लीय तुल्यांक की अगर बात करें, जिसे हम एसिडिक इक्विवेलेंट कहते हैं, और अगर क्षारीय तुल्यांक की बात करें तो उसको हम एल्केलाइन इक्विवेलेंट कहते हैं, ठीक है। तो इसमें एक एक करके देख लेते हैं। एनहाइड्रस अमोनिया, एनहाइड्रस अमोनिया की अगर हम बात करें तो उसका जो अम्लीय तुल्यांक होता है वो एक सौ अड़चास होता है। अमोनियम क्लोराइड की बात करें तो उसका एक सौ अट्ठाईस होता है। अमोनियम सल्फेट, अमोनियम सल्फेट की अगर बात करें तो उसका एक सौ दस होता है। ए एस एन की बात करें तो उसका तिरानवे होता है। यूरिया की अगर बात करें उसका अस्सी होता है। डी ए पी की बात करें उसका सतहत्तर होता है। अमोनियम नाइट्रेट की बात करें तो सिक्सटी होता है और एम ए पी की बात करें तो पचपन होता है। तो ये तो होते हैं आपके अम्लीय तुल्यांक। अगर हम बात करें क्षारीय तुल्यांक की तो उसमें भी अपन एक एक करके देख रहे हैं। इसमें है कैल्शियम साइनामाइड, इसका जो अम्लीय तुल्यांक होता है वो तिरसठ होता है। फिर अगर हम बात करें आपके सोडियम नाइट्रेट की तो उसमें उनतीस होता है। डाई कैल्शियम फॉस्फेट की बात करें तो पच्चीस होता है। अगर कैल्शियम नाइट्रेट की बात करें तो इक्कीस होता है। ये भी अपन देख सकते हैं, ठीक है। आपके समझ में आ गया अम्लीय तुल्यांक और क्षारीय तुल्यांक आपके समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं उर्वरक देने की विधियाँ। अगर उर्वरक देने की विधियों की अगर हम बात करें तो उसमें सबसे पहली आती है आपकी ब्रॉडकास्टिंग या छिड़कवा विधि। अब ब्रॉडकास्टिंग विधि भी जो है दो प्रकार की होती है, एक तो होती है बेसल डोज और एक होती है टॉप ड्रेसिंग। अगर बेसल डोज की अगर हम बात करें तो उसमें आपके बेसल डोज किसे कहते हैं, अगर उर्वरकों को बुआई के समय देते देते हैं या पहले दे देते हैं तो वो आपकी बेसल डोज में आएगी। और टॉप ड्रेसिंग में वो आएगी खड़ी फसल में देना, वो आपके टॉप ड्रेसिंग कहलाएगी। अगर आप जो है फर्टिलाइज़र को खड़ी फसल में दे रहे हैं तो वो तो हो जाएगी टॉप ड्रेसिंग। अगर ये आप उर्वरकों को या तो बुआई से पहले दे दो या बुआई के समय दे रहे हो तो आपके बेसल डोज हो जाएगी। ये साधारण आप इसमें समझ सकते हो, ठीक है। आगे बात करें बैंड प्लेसमेंट। बैंड प्लेसमेंट की अगर बात करें तो उर्वरकों को कतार के बीच या पौधे के पास दिया जाता है आपके बे जो है बैंड प्लेसमेंट में। अभी अभी दो प्रकार की होती है, उसमें पहला आता है रो प्लेसमेंट। अब रो प्लेसमेंट की अगर बात करें तो रो का मतलब होता है आपके कतार। अब जैसे हम कोई फसल लगा रहे हैं जिसके दोनों तरफ बीच में है थोड़ी खाई है और दोनों तरफ फसल है, उस खाई में जो है दोनों फसलों के बीच में अगर हम कतार में अगर फर्टिलाइज़र देते हैं तो वो रो प्लेसमेंट कहलाता है। दूसरा आता है आपके हिल प्लेसमेंट। हिल प्लेसमेंट में क्या है कि पौधे के पास में आप क्या देंगे, पौधे के पास में फर्टिलाइज़र देंगे, ठीक है ना, फर्टिलाइज़र देंगे, ये आप याद रखें। हिल प्लेसमेंट में क्या है कि पौधे के पास में आप देंगे फर्टिलाइज़र को, वो आपके हिल प्लेसमेंट कहलाता है, ठीक है। नोट की अगर हम बात करें, नोट में दे रखा है आपके स्टार्टर डोज। स्टार्टर डोज क्या होता है, बुआई के समय दी जाने वाली एनपीके की मात्रा क्या कहलाती है, स्टार्टर डोज। ये आप बिल्कुल याद रखें। तो अलग अलग फसलों के लिए अलग अलग स्टार्ट जो है स्टार्टर डोज होती है। अगर दलहनी की फसलों की अगर हम बात करें तो उसकी जो स्टार्टर डोज होती है वो होती है एक अनुपात दो अनुपात एक, ये बिल्कुल याद रखें, ये बिल्कुल कई बार क्वेश्चन आया है तो आप स्टार्टर डोज भी याद रखेंगे। दूसरी बात करें डीप प्लेसमेंट की। डीप प्लेसमेंट किसमें यूज़ होता है, तो आपके धान की फसल में इस मेथड का यूज़ होता है डीप प्लेसमेंट का। आपकी जो फर्टिलाइज़र दिया जाता है वो आपके डीप में दिया जाता है, मतलब अंदर दिया जाता है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। आगे बात करें पेलेट की। पेलेट क्या होता है, धान की फसल में उर्वरक व मृदा के मिश्रण कर मिश्रण कर देना, मतलब जैसे अगर आपको फर्टिलाइज़र देना है धान की फसल में तो पेलेट के रूप में देंगे। पेलेट के रूप में कैसे, जो फर्टिलाइज़र और सॉइल को अपन क्या मिक्स करके गोलियाँ बना लेंगे और उस गोलियों के माध्यम से जो है आप उसमें फर्टिलाइज़र का जो है देंगे। तो वो कैसे देंगे, जो उसमें सॉइल जो रखेंगे वो तो दस अनुपात में रखेंगे और फर्टिलाइज़र आपके एक अनुपात में रखेंगे। तो दस अनुपात और वन का आप मिश्रण करके उनकी गोलियाँ बना लेंगे और वो आपके उसमें धान के खेत में आप डिप्लेसमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आगे बात कर रहे हैं सीड कम फर्टिलाइज़र मशीन की। सीड कम फर्टिलाइज़र मशीन आप कई बार गाँव में देखे होंगे, जिसमें आप जैसे बीज और उर्वरकों को आपको मिक्स कर देते हैं और उसको एक साथ बुआई कर दे कर देते हैं, तो आपके बहुत ही बेनिफिशियल होता है, ठीक है। आगे देखते हैं खड़ी फसल में नाइट्रोजन का निर्धारण। अगर खड़ी फसल में आपको नाइट्रोजन का निर्धारण करना है तो आपके S P A D meter और आपके क्लोरोफिल मीटर का यूज होता है। और दूसरा जो होता है L C C leaf colour chart का यूज भी आप कर सकते हो। खड़ी फसल में अगर नाइट्रोजन का निर्धारण करना है तो आप इन मेथडों का यूज कर सकते हो। दूसरी बात करें पर्णीय छिड़काव की। अब पर्णीय छिड़काव करते हैं तो पर्णीय छिड़काव दो चीज़ों को कर सकते हैं, एक तो नाइट्रोजन युक्त उर्वरक का और एक सूक्ष्म पोषक तत्वों का, ये दोनों का आपके पर्णीय छिड़काव कर सकते हैं, ये भी आप याद रखें, ठीक है। फॉस्फोरस और पोटेशियम का आप पर्णीय छिड़काव नहीं कर सकते, ये आप विशेष रूप से याद रखेंगे, ठीक है। आगे बात कर रहे हैं यूरिया की सांद्रता। अगर पर्णीय छिड़काव कर रहे हैं तो यूरिया की सांद्रता कितनी रखेंगे, आपने पहले भी देख लिया, दो परसेंट रखते हैं। अगर माइक्रोन्यूट्रिएंट का अगर पर्णीय छिड़काव कर रहे हैं तो उसकी जो सांद्रता रखेंगे वो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट रखेंगे, ये भी आप याद रखें, ठीक है। अब थोड़े कुछ टर्म्स आपको मैं बता रहा हूँ, जैसे फर्टिगेशन। फर्टिगेशन का जो अर्थ होता है वो होता है सिंचाई के साथ अगर हम फर्टिलाइज़र देते हैं तो वो आपके कहलाता है फर्टिगेशन। सिंचाई के साथ फर्टिलाइज़र देना फर्टिगेशन कहलाता है। केमिगेशन, सिंचाई के साथ केमिकल या रसायन देना तो केमिगेशन कहलाता है, ठीक है। हर्बिगेशन, सिंचाई के साथ शाकनाशी या हर्बिसाइड देना वो आपके हर्बिगेशन कहलाता है। नाइट्रोगेशन, सिंचाई के साथ आपके नाइट्रोजन युक्त उर्वरक देना तो वो आपके नाइट्रोगेशन कहलाता है। आप ये टर्म्स ही भी याद रखेंगे, ये तो कई बार पूछी गई है तो ये इंपॉर्टेंट है। फर्टिगेशन क्या होता है, सिंचाई के साथ फर्टिलाइजर देना, ठीक है। अब अपन बात कर रहे हैं सूक्ष्म पोषक जो है, सूक्ष्म पोषक तत्व युक्त उर्वरक, ठीक है। माइक्रोन्यूट्रिएंट फर्टिलाइजर कौन कौन से होते हैं जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व पाए जाते हैं, वो है आपके फेरस सल्फेट। पहला आता है फेरस सल्फेट, जिसमें जो है उन्नीस percent A P plus two मतलब फेरस पाया जाता है, और तेईस परसेंट ए पी मतलब फेरिक परसेंट फेरिक पाया जाता है। तो आपको ये याद रखना है कि फेरस सल्फेट में जो है आपके फेरस कितना परसेंट होता है, तो आपके उन्नीस परसेंट होता है, ठीक है ना, ठीक है। जिंक सल्फेट की बात करें तो जिंक सल्फेट में आपकी जिंक की मात्रा तैंतीस से पैंतीस परसेंट होती है, ठीक है। मैंगनीज सल्फेट, तो मैंगनीज सल्फेट में आपकी मैंगनीज की जो मात्रा होती है वो आपकी छब्बीस परसेंट होती है। बोरेक्स की बात करें, बोरेक्स में आपके ग्यारह परसेंट बोरोन होते हैं, और बोरिक अम्ल की बात करें तो अट्ठारह परसेंट बोरोन होता है। और सोल्यूबल, सोल्यूबल की अगर हम बात करें तो बीस परसेंट बोरोन होता है, ठीक है ना। अमोनियम मोलिब्डेट की अगर हम बात करें तो मोलिब्डेनम जो होता है वो बावन परसेंट होता है, ये कई बार क्वेश्चन आया है। और कॉपर सल्फेट की अगर हम बात करें तो कॉपर सल्फेट में आपके कॉपर जो है इक्कीस परसेंट होता है। तो ये सारे करके आप माइक्रोन्यूट्रिएंट फर्टिलाइजर भी याद कर लें, यहाँ से क्वेश्चन कभी कभी पूछा जाता है, ठीक है ना। अब अब हम बात करें नोट में कि जिप्सम जो होता है, पहले जिप्सम, इसका जो फॉर्मूला होता है वो calcium sulphate point two two H two O, ये आप याद रखेंगे, ये पूरा इसका फॉर्मूला है। इसमें जो कैल्शियम होता है वो तो उनतीस पॉइंट दो परसेंट होता है और सल्फर की बात करें तो वो अठारह पॉइंट चार परसेंट होती है। तो आप ये याद रखेंगे कि जिप्सम में जो है इसका फॉर्मूला तो ये है और जो है इसमें कैल्शियम और सल्फर कितना होता है। फिर आगे हम बात करें जो है स्लो रिलीज नाइट्रोजन युक्त नाइट्रोजन युक्त उर्वरक क्या होता है, जैसे कि जो स्लो रिलीज करते हैं जैसे नाइट्रोजन को, वो कौन कौन से होते हैं वो देखते हैं। वो है यूरिया फार्मेल्डिहाइड, पहला आता है यूरिया फार्मेल्डिहाइड, जिसमें नाइट्रोजन की जो मात्रा है वो अड़तीस परसेंट होती है। फिर आता है सी डी वी, उसमें नाइट्रोजन की मात्रा तीस परसेंट होती है। फिर आता है आई बी डी वी, वो होता है आपकी नाइट्रोजन की मात्रा बत्तीस, और यूरिया जेड, उसमें नाइट्रोजन की मात्रा होती है अड़तीस से चालीस। तो ये होता है स्लो रिलीज नाइट्रोजन युक्त उर्वरक, ठीक है। आगे बात कर रहे हैं नाइट्रोजन अवरोधक, नाइट्रोजन इनहिबिटर। नाइट्रोजन इनहिबिटर कौन कौन से होते हैं? नाइट्रोजन इनहिबिटर का मतलब यह है कि जो है नाइट्रोजन की जो गति है या उसकी जो है स्थिरीकरण की जो गति है उसको रोक देता है, उसको इनहिबिटर कहते हैं। इनहिबिट करना मतलब अवरोध करना, ठीक है। इस, इसका मतलब ये है कि नाइट्रोसोमोनास जो है बैक्टीरिया, उसकी क्रियाशीलता को कम करना, ये आपके इनहिबिटर का, इनहिबिटर का मतलब ये है कि नाइट्रोसो, नाइट्रोसोमोनास जो है बैक्टीरिया होता है उसकी क्रियाशीलता को कम कर देते हैं। ये कौन कौन से होते हैं? तो ये है आपके थायोयूरिया, दूसरा है नाइट्रोजन सर्वर, दूसरा है ऑक्सी एमाइड, ये भी आप याद रखें, ठीक है। करंज व नीम की खली, करंज व नीम की खली का उपयोग नाइट्रोजन इनहिबिटर के रूप में किया जाता है। ये भी याद रखें कि कौन सी खलियों का यूज है नाइट्रोजन इनहिबिटर के रूप में होता है, तो वह है आपके करंज और नीम की खली, ठीक है। ये तो था आपके फर्टिलाइज़र। अब आगे जो टॉपिक आ रहा है वो आ रहा है आपके बायो फर्टिलाइज़र का, ठीक है ना। जैव उर्वरक की अगर हम बात करें वो क्या क्या होता है वो देख लेते हैं। तो नाइट्रोजन जैव उर्वरक, ठीक है ना, वो है आपके यहाँ ही मैं जो है सारणी बना के इसको करा दिया है। तो है सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण कौन कौन से करते हैं, तो वो ये हैं। सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण कौन कौन से करते हैं, तो उसमें आता है पहला राइजोबियम, दूसरा ब्रेडी राइजोबियम, तीसरा आता है फ्रेंकिया, चौथा एजोला और पाँच आता है आपके एजो राइजोबियम। तो ये तो आपके सहजीवी रूप से नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। एक है असहजीवी रूप से नाइट्रोजन स्थिरीकरण कौन कौन से जो करते हैं, वो करते हैं आपके एजो, एजोबैक्टर, एजोबैक्टर, एसेटोबैक्टर, एजोस्पेरिलियम, क्लोस्ट्रीडियम और साइनोबैक्टीरिया। तो ये आपके असहजीवी रूप से करते हैं। तो कभी क्वेश्चन आ जाए कि सहजीवी रूप से कौन करते हैं, असहजीवी रूप से कौन करते हैं, तो आप आसानी से इसके जो क्वेश्चन को कर पाओगे, ठीक है ना। आगे बात कर रहे हैं फॉस्फोर, फॉस्फोरस युक्त जैव उर्वरक कौन कौन से होते हैं, तो वो होते हैं आपके दो प्रकार के, एक तो घुलनशीलता को बढ़ाने वाले और एक होते हैं आपके चालकता को बढ़ाने वाले। तो सबसे पहले अपन देखते हैं घुलनशीलता को बढ़ाने वाले। तो इसमें एक तो होता है बैक्टीरिया और एक होता है फफूंद। तो सबसे पहले अपन बैक्टीरिया देख रहे हैं। तो बैक्टीरिया होता है एक तो बेसिलस और एक स्यूडोमोनास, दोनों बैक्टीरिया होते हैं जो गुल जो कि है फॉस्फोरस की घुलनशीलता को बढ़ाते हैं। इसमें जो है फंगस भी पाया जाता है। फंगस कौन कौन से होते हैं? तो एक तो होता है स्पर्जिलस और एक होता है पेनिसिलियम। ये दोनों जो है आपकी फॉस्फोरस की घुलनशीलता को बढ़ाते हैं। अब अपन बात करें चालकता को बढ़ाने वाले, तो चालकता को बढ़ाते हैं वो है वॉम, यानी वेसिकुलर अर्बोसिकुलर माइकोराइजा जो होते हैं वाम की फुल फॉर्म है, ये आपकी चालकता को बढ़ाते हैं। और एक है ग्लूमस, ये दोनों वाम और ग्लूमस जो है ये दोनों ही आपके फॉस्फोरस की है चालकता को बढ़ाते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं। इधर क्या है कि कुछ जैव उर्वरक दे रखे हैं और इधर किस फसल में उसका यूज होगा वो दे रखी है। तो अपन देखते हैं राइजोबियम। राइजोबियम आपके लेगुमिनेसी कुल और दलहनी फसलों में यूज होता है। आगे बात करें एजेटोबैक्टर। एजेटोबैक्टर की अगर हम बात करें तो ये मक्का, धान, जौ, ज्वार, बाजरा इसमें यूज होता है एजेटोबैक्टर का। आगे बात करें एसिटोबैक्टर, इसका जो यूज होता है वो गन्ने में होता है। एजोस्पिरिलियम की अगर हम बात करें तो ये ज्वार और घास में इसका यूज होगा। बीजीए और एजोला की अगर हम बात करें तो इसका यूज होगा आपके धान में। तो ये भी आप एक एक करके याद रखेंगे। ठीक है, अब आपके एक महत्वपूर्ण जो है टॉपिक पढ़ रहे हैं, यहाँ से हर बार क्वेश्चन आ रहा है कि राइजोबियम स्पीसीज और कौन सी फसल में उस स्पीसीज का यूज होता है वो अपन देख रहे हैं। तो सबसे पहले देख रहे हैं राइजोबियम मेलिलोटाई। राइजोबियम जो मेलिलोटाई है इसका यूज होता है रिजका, मेथी और सेंजी। इसको हम ट्रिक से भी याद रखते हैं, उसको बोलते हैं रमेश, मतलब रिजका, मेथी और आपके सेंजी, तो रमेश भी याद रख सकते हैं राइजोबियम मेलिलोटाई के लिए। आगे देखते हैं राइजोबियम जेपोनिकम। राइजोबियम जेपोनिकम जो है ये यूज होता है सोयाबीन और मूंगफली में। राइजोबियम ट्राइफोलाई की बात करें तो ये यूज होता है बरसीम में। ठीक है, राइजोबियम फेसियोलाई की अगर बात करें वो आपके फेसियोलाई या बीन में यूज होता है, जैसे राजमारी हो गई। ठीक है, आगे बात करें राइजोबियम लेगुमिनेसम, तो इसका यूज होता है आपके चना, अरहर, मसूर, मटर में इसका यूज होता है। आगे बात करें ब्रेडी राइजोबियम, इसका यूज होता है आपके मूंगफली और सोयाबीन में। तो ये थी आपके राइजोबियम स्पीसीज और किस फसलों में इसका यूज होता है वो आपके इसमें आप देख सकते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें नोट की, नोट में क्या दे रखा है तो इसमें दे रखा है राइजोबियम। तो राइजोबियम क्या है, वायवीय और सहजीवी बैक्टीरिया है। राइजोबियम जो है ये वायवीय और सहजीवी बैक्टीरिया है, मतलब एरोबिक और सिम्बायोटिक बैक्टीरिया है। ये अभी जो ये क्वेश्चन है ये टीए में आया, एस के एन यूनिवर्सिटी का जो पेपर हुआ उसमें टीए में ये क्वेश्चन आया था कि जो राइजोबियम है ये क्या होता है, एरोबिक और सिम्बायोटिक बैक्टीरिया होता है, ये आप याद रखेंगे। आगे बात करें, एक पैकेट का वजन 200 ग्राम होता है। अगर राइजोबियम है उसका जो एक पैकेट आता है उसका वजन 200 ग्राम होता है और एक पैकेट का जो यूज है वह 10 किलो सीड में आप इसका यूज कर सकते हैं। अगर एक पैकेट अगर राइजोबियम का लाएँ तो वो 10 के जी सीड के लिए इनफ होता है। अगर हम बात करें एक के जी सीड के लिए तो आप एक के जी सीड के लिए 20 ग्राम राइजोबियम यूज कर सकते हैं, ठीक है। एक ग्राम राइजोबियम में आपके दस की घात सात बैक्टीरिया आपके उसमें पाए जाते हैं, तो ये भी याद रखेंगे कि एक ग्राम राइजोबियम में कितने बैक्टीरिया पाए जाते हैं, तो दस की घात सेवन। राइजोबियम कल्चर का अगर पीएच की बात करें तो वो पीएच में कार्य करेगा सिक्स पॉइंट फाइव से लेके सेवन पॉइंट फाइव तक, ठीक है ना। ये बात होगी आपके राइजोबियम की। आगे देखते हैं सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण के जनक कौन है, तो वो होता है बेंजरिंग। सहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण के जनक की अगर बात करें तो वो होता है बेंजरिंग। नाइट्रोजन स्थिरीकरण की अगर हम बात करें या जनक जो है वो है आपके विनोग्राडस्की, ये भी याद रखेंगे। तो ये दोनों टर्म्स आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे बात करें बीजीए की, ब्लू ग्रीन एल्गी, नील हरित शैवाल जिसे हम साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं। तो इसमें क्या दे रखा है, धान की फसल में मुख्यतः उपयोग करते हैं। आपके जो ब्लू ग्रीन एल्गी है ना, इसका यूज आपके धान की फसल में मुख्यतः यूज होता है, ठीक है। इसकी दो जो है स्पीसीज है, एक तो एनाबिना और एक नॉन स्टॉक। इसकी जो उपयोग जो है दर की अगर बात कर लें तो वह है आपके दस के जी प्रति हेक्टेयर। और नाइट्रोजन फिक्सेशन की अगर बात करें तो वह आपके बीस से तीस के जी प्रति हेक्टेयर। अगर हम आपके जो इसमें डालेंगे खेत में तो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन कितना करेगा, तो वो करेगा आपके तीस से जो है बीस से तीस के जी प्रति हेक्टेयर के दर से ये आपके नाइट्रोजन स्थिरीकरण करेगा, ठीक है। आगे बात करें एजोला की। अब सबसे पहले तो याद है कि एजोला है क्या। एजोला एक क्या है, जलीय फर्न है। ये भी क्वेश्चन कई बार आया है कि एजोला क्या है, तो एजोला एक जलीय फर्न है, ठीक है ना। मुख्यतः धान की फसल में यूज होता है एजोला का भी, और इसकी जो स्पीसीज है वो एजोला पिनाटा है। नाइट्रोजन फिक्सेशन की अगर बात करें तो ये आपके नाइट्रोजन फिक्सेशन करेगी चालीस से साठ के जी प्रति हेक्टेयर करेगी, ठीक है। आगे बात करें वाम की, वेसिकुलर अर्बोस्कुलर माइकोराइजा, ठीक है, वाम की फुल फॉर्म है। और इसी इसकी खोज की थी वो की थी फ्रैंक ने, ठीक है। अब ये जो वाम है वो है आपके एंडोमाइकोराइजा, क्या है, एंडोमाइकोराइजा है। और ये पौधे में आपके फास्फोरस और जिंक की उपलब्धता बढ़ा देता है वाम, ठीक है। ये आपके जड़ और फफूंद के मध्य सहजीवी संबंध है। आप याद रखें वाम जो है जड़ और फफूंद के यानी रूट और फंगस के मध्य जो है आपके सहजीवी संबंध दर्शाता है, ठीक है। बीजोपचार क्रम अगर बात करें तो वो आपके एफ आई आर होता है, मतलब फंजीसाइड, इंसेक्टिसाइड और राइजोबियम कल्चर, ये तीनों का यूज आपके इस तरह से करेंगे बीजोपचार के लिए, ठीक है। बात कर रहे हैं सभी लेगुमिनेसी दलहन फसलें नाइट्रोजन स्थिरीकरण करती है, ठीक है। ये लेगुमिनेसी कुल की जो जितनी भी फसलें होती है सारी जो है नाइट्रोजन स्थिरीकरण करती है, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन फिक्सेशन करती है, ठीक है। अगर अपवाद की अगर हम बात कर लें तो अपवाद जो होता है वो होता है आपके राजमा। राजमा की अगर हम बात करें तो राजमा जो होता है इसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण नहीं करता है, ठीक है ना, ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण नहीं करता है। तो नाइट्रोजन स्थिरीकरण नहीं करता तो इसमें आपको नाइट्रोजन देना पड़ेगा, तो नाइट्रोजन कितनी देंगे, तो वो देंगे आपके 120 केजी, जो है 120 केजी प्रति हेक्टेयर नाइट्रोजन देंगे। आपके जो ग्रामीण कुल के जो पौधे होते हैं जैसे गेहूँ हो गया, जो हो गया, इसके इसी रूप में इनमें जो है आपकी नाइट्रोजन दी जाती है, ठीक है। आगे बात कर रहे हैं क्लोस्ट्रीडियम की।
क्लोस्ट्रीडियम जो है आपके अवायवीय असहजीवी नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला जो है आपके बैक्टीरिया है क्लोस्ट्रीडियम, ठीक है ना। आगे देखिए एक्टिनोमाइसिटीज़। एक्टिनोमाइसिटीज़ जो होता है वो आपके शुष्क क्षेत्रों के लिए में प्रभावी होता है और वर्षा के दिनों में जो मृदा में जो गंध आती है वो आपकी एक्टिनोमाइसिटीज़ के कारण ही आती है, ये भी आप याद रखेंगे एक्टिनोमाइसिटीज़, ठीक है। आगे बात करें लाइकेन की, तो लाइकेन आपके कवक और शैवाल के मध्य जो है संबंध दर्शाता है लाइकेन, और ये सहजीवी संबंध दर्शाता है आपके आप कवक और शैवाल के मध्य, ठीक है। आगे बात करें कार्बनिक पदार्थों का अपघटन की, अगर हम बात करें तो कि कार्बनिक पदार्थों का अपघटन कौन कौन से जीव ज़्यादा करेंगे, कौन से कम करेंगे, तो सबसे ज़्यादा जो कार्बनिक पदार्थों का जो अपघटन करेगा वो बैक्टीरिया करेगा, उसके बाद फफूंद करेगा, उसके बाद एक्टिनोमाइसिटीज़ करेगा। तो आप याद रखें कि कार्बन पदार्थों का जो अपघटन जो का जो क्रम है वो आपकी बैक्टीरिया है, फफूंद है और एक्टिनोमाइसिटीज़ है। आगे बात करेंगे नाइट्रोजन फिक्सेशन। अगर नाइट्रोजन फिक्सेशन मृदा में किस पीएच पे काम करेगा तो सॉरी नाइट्रोजन फिक्सेशन मृदा का पीएच अगर पाँच से कम हो जाता है तो उसका जो फिक्सेशन जो है वो रुक जाता है। ये कहना चाहता है इस पॉइंट में कि अगर नाइट्रोजन फिक्सेशन अगर सॉरी अगर मृदा का पीएच अगर आपके पाँच से कम हो जाएगा तो वहाँ आपकी नाइट्रोजन फिक्सेशन रुक जाएगा, ये आपकी इस पॉइंट में बताना चाह रहा है, ठीक है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए आवश्यक पोषक तत्व कौन से होते हैं, तो ये आपके इंपॉर्टेंट कर लो इसको, ये क्वेश्चन कई बार आया है कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण या नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए आवश्यक पोषक तत्व कौन से होते हैं, तो वह है आपके मोलिब्डेनम, आयरन और कोबाल्ट, ये बिल्कुल याद रखें तीनों ही, ठीक है। आगे देखते हैं लेग हीमोग्लोबिन के लिए पोषक तत्व, अगर लेग हीमोग्लोबिन जो है उसके लिए पोषक तत्व कौन से होते हैं, तो आपके ये वो होते हैं आयरन और मैंगनीज, ठीक है। आगे देखते हैं नैनो यूरिया। अगर नैनो यूरिया की अगर हम बात करें तो उसमें नैनो का मतलब होता है दस की घात माइनस नाइन, ये नैनो पार्टिकल का अर्थ है कि दस की घात माइनस नाइन है। और ये डेवलप जो किया है वो किया है इफ्को ने, और कब किया है इकतीस मई 2021 में आपके नैनो यूरिया आया। इसमें नाइट्रोजन की प्रतिशत जो होता है वो चार परसेंट होता है। जैसे यूरिया होता है नॉर्मल यूरिया, उसमें छियालीस परसेंट होता है ना नाइट्रोजन, लेकिन इसमें जो नाइट्रोजन होता है नैनो यूरिया में वो होता है आपके चार परसेंट, ये याद रखेंगे आप, ठीक है। कणों का आकार, पार्टिकल साइज की अगर हम बात करें वो तो वो होता है आपके बीस से पचास नैनोमीटर। इसमें जो कण होता है उसका जो आकार होता है वो होता है आपके बीस से पचास नैनोमीटर। ये क्वेश्चन आपके डबल ए ओ दो हज़ार बाईस में जो भी एग्जाम हुआ हाल ही में, उसमें ये क्वेश्चन पूछा, तो आप याद रखें कि जो नैनो यूरिया है उसमें पार्टिकल साइज कितनी होती है, तो वो होती है आपके बीस से पचास नैनोमीटर, ठीक है। अब अपन बात कर लेते हैं एक जो अपना लास्ट टॉपिक है वो है कि इसमें से क्वेश्चन आता है आपके न्यूमेरिकल का कि फर्टिलाइज़र की डोज याद करो और जैसे पोषक तत्व की जो है जो है आपकी डोज याद करो, तो अपन उसको देख लेते हैं।
सबसे पहले जो सूत्र है अपने पास वो है कि उर्वरक की मात्रा, अगर आपको उर्वरक की मात्रा निकालनी है तो ये फॉर्मूला यूज करेंगे, सौ बटा उर्वरक में उपस्थित पोषक तत्व की मात्रा और दिए जाने वाले पोषक तत्व की मात्रा। ये तो थे आपके उर्वरक की अगर मात्रा निकालनी हो तब। अगर आपको निकालनी है पोषक तत्व की मात्रा तब अपन यूज करेंगे उर्वरक, इसको सेम उल्टा कर देंगे, ये जो नीचे वाला वो ऊपर चला जाएगा, तो उर्वरक की उपस्थित पोषक तत्व की मात्रा और नीचे आ जाएगा आपके हंड्रेड और मल्टीप्लाई हो जाएगा दिए गए उर्वरकों के उर्वरक की मात्रा दिया गया है वो आपके साइड में मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये है। अब अपन कर लेते हैं सवाल। तो इसमें अपने को पूछा है आपके, आपको यूरिया की आवश्यकता होगी, मतलब फर्टिलाइज़र की मात्रा आप अपने को निकालना है, तो आपके यूज होगा आपके फर्स्ट फार्मूला। तो इसमें लग, लिख लेते हैं फर्स्ट फार्मूला, तो हंड्रेड, ठीक है ना, ठीक है, हंड्रेड लिख लिए। अब हंड्रेड लिखे, उर्वरकों में उपस्थित पोषक तत्व। अब उर्वरक क्या दे रखा है आपके, उर्वरक नाइट्रोजन यूरिया दे रखा है, तो यूरिया में कितना परसेंट होता है, तो अपने को पता है छियालीस परसेंट होता है, ठीक है, छियालीस परसेंट होता है ना, ठीक है। और अब देना कितना है, देना आपके डेढ़ सौ, ठीक है। तो इसको अपन क्या कर लेंगे, सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। छियालीस का अगर इसमें अपन भाग देंगे तो लगभग आपके तीन बार जाएगा, अगर तीन बार जाएगा तो अगर तीन को अगर मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से तो ये हो जाएगा तीन सौ, तो ये आपके वन हेक्टेयर के लिए आ गया। अपने को दे रखा है यहाँ दस हेक्टेयर, तो अब इसको अपन दस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो तीन सौ को अपन दस से गुणा करेंगे तो आपके हो जाएगा तीन हज़ार। तो आपके तीन हज़ार के लगभग जो उत्तर है वो आपके इसमें ही है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपके डी हो जाएगा। ये तो था आपका फर्स्ट न्यूमेरिकल। तो आप इसको अनुमान से भी कर सकते हैं। आपने क्या है कि इसमें लगभग माना है, यहाँ थ्री पॉइंट टू आएगा क्योंकि छियालीस को कब अगर डेढ़ सौ में देते हैं तो आपके तीन पॉइंट कुछ आता है, तो इसलिए अपन जो है अनुमान से करें, लगभग से करें तो भी आपके आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे एक और दे रखा है, किसी खेत में सौ के जी डी ए पी तथा सौ के जी यूरिया देने पर किसी, किसी किग्रा नाइट्रोजन, अच्छा इसमें मिस प्रिंट है थोड़ा, तो आपको इसमें आपके जो है नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा निकालनी है। तो आप कैसे निकालेंगे, तो अपने को दे रखा है सौ के जी तो डी ए पी, ठीक है, और सौ के जी क्या दे रखा है यूरिया, ठीक है। अब यहाँ अपन क्या है कि बिना फॉर्मूले से भी इसको कर सकते हैं। कैसे करेंगे कि सौ के जी अगर है तो इसमें आपने को पता है कि आपके छियालीस परसेंट तो क्या पाया जाता है फास्फोरस, और आपके अठारह परसेंट क्या पाया जाता है जो है नाइट्रोजन, ठीक है। यूरिया की बात करें तो इसमें आपके छियालीस परसेंट क्या पाया जाता है नाइट्रोजन, ठीक है। तो सौ में से निकलते हैं परसेंटेज, तो सौ के जी है तो इसका मतलब है छियालीस परसेंट का मतलब छियालीस के जी, ठीक है, छियालीस के जी आपके क्या हो गया फास्फोरस हो गया, और अट्ठारह के जी क्या हो गया आपके नाइट्रोजन हो गया, ठीक है। इसमें भी आपके सौ में से निकलेगा तो सौ में छियालीस परसेंट है तो छियालीस के जी हो गए, तो छियालीस के जी क्या हो गया, नाइट्रोजन हो गया, ठीक है। अब नाइट्रोजन इसमें भी है और नाइट्रोजन इसमें भी है, ठीक है ना। तो छियालीस और प्लस आपके अट्ठारह, तो कितने हो गए, चौंसठ, चौंसठ हो गए ना, ठीक है। तो ये हो गए चौंसठ, ठीक है। चौंसठ जो के जी है वो तो हो गया आपके नाइट्रोजन, और आपके छियालीस जो है के जी है वो हो गया फॉस्फोरस। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपके छियालीस हो जाएगा। अगर आपको इसको फॉर्मूले से भी करना है तो फॉर्मूले से भी आप कर सकते हैं। उसमें आपके सबसे पहले डीएपी का निकलेगा, फिर आपके यूरिया का निकलेगा, तो आप इस ऐसे भी कर सकते हैं और आप इसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। ये था आपके आज का खाद और उर्वरक से जो है टॉपिक से जो है क्या क्या क्वेश्चन आएंगे उसके बारे में। अगर आपको ये क्लास पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।